नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफी ज्यादा धमाकेदार होने वाली है, because आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को आठ ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus, stock split, dividend and buyback announce किया है। एंड दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं आठ स्टॉक्स की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा इन्होंने क्या क्या चीजें अनाउंस करी हैं, किस किस वैल्यूज से अनाउंस करी हैं, साथ ही साथ में बताऊंगा इनका करंट स्टॉक प्राइस क्या चल रहा है एंड इसके साथ ये भी बताऊंगा इन्हीं अनाउंसमेंट्स को देने की एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स क्या होने वाली हैं। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना है, कहीं पे भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इन्हीं आठ स्टॉक्स के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूं आपको कौन से आठ स्टॉक्स जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus, stock split, dividend and buyback announce किया है। चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है एनटीपीसी लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 166 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया 4.25 रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो फोर्थ ऑफ फरवरी की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि फोर्थ ऑफ फरवरी की। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि फोर्थ ऑफ फरवरी से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 94 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया 0.60 रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो टेंथ ऑफ फरवरी की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि टेंथ ऑफ फरवरी की। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि टेंथ ऑफ फरवरी से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Siyaram silk mills limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 540 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया थ्री रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सिक्स्थ ऑफ फरवरी की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सिक्स्थ ऑफ फरवरी की। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि सिक्स्थ ऑफ फरवरी से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है कजारिया सिरामिक्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 1097 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया सिक्स रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो एट्थ ऑफ फरवरी की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि एट्थ ऑफ फरवरी की। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि एट्थ ऑफ फरवरी से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है radiant cash management limited. Company का करंट प्राइस 91 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है स्टॉक का एंड वहीं बात करें अनाउंसमेंट की तो कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया वन रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट होने वाली है वो सेम डे की होने वाली है एट्थ ऑफ फरवरी की। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि एट्थ ऑफ फरवरी से पहले पहले परचेस करना होगा।
अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है hi tech pipes limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 904 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक Split अनाउंस किया वन टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक टोटल दस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड स्टॉक Split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो अभी तक अपकमिंग में है। तो कंपनी की तरफ से जैसी कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट आता है एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट को लेके, मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है स्पोर्ट किंग लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 706 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे buyback अनाउंस किया 950 रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से, जो कि इसके करंट प्राइस से अप्रॉक्सीमेटली 30% ऊपर का है। एंड वही बात करें तो buyback का जो अमाउंट रहने वाला है टोटल वो 55 करोड़ का रहने वाला है। एंड ये जो ऑफर रहने वाला है टेंडर ऑफर होने वाला है। वहीं बात करें इस buyback की रिकॉर्ड डेट की तो टेंथ ऑफ February की होने वाली है। तो अब अगर आपको स्टॉक के buyback का बेनिफिट चाहिए तो आपको इस कंपनी के स्टॉक्स को उसकी रिकॉर्ड डेट यानी कि टेंथ ऑफ February से दो दिन पहले पहले परचेस करना होगा। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है कैप्टन पाइप्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 660 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक Split अनाउंस किया है एंड साथ ही साथ में stock Bonus भी अनाउंस किया है। स्टॉक Split अनाउंस किया है वन टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक टोटल दस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड वहीं कंपनी ने stock Bonus अनाउंस किया टू इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको दो स्टॉक्स एज अ Bonus मिलेंगे, मतलब टोटल में यहाँ पे आपका एक स्टॉक तीन स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड अब अगर हम इन दोनों ही रेशियोज को साथ में कंबाइंड कर दे तो अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो टोटल में यहाँ पे आपका एक स्टॉक तीस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। And stock bonus and split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो अभी तक अपकमिंग में है। तो कंपनी की तरफ से जैसी कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट आता है एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट को लेके, मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना यही आठ स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus, stock split, dividend and buyback announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.